एक बहुत ही सुकून की खबर मुझे सुनने को मिली है because अभी अभी ये जान के कि rahul dravid ने इंडियन टीम की कोचिंग से रिटायरमेंट ले ली है, मेरा मन थोड़ा ख़राब हो गया था because मेरे ख्याल से rahul dravid से बेटर कोच अगर मैं किसी से एक्सपेक्टेंस मतलब थोड़ा सा भी एक्सपेक्ट करता हूँ तो वो मैं शायद rahul dravid के अलावा किसी और पे रिलाई नहीं कर पा रहा था, ये सोच नहीं पा रहा था कि कौन बनेगा इंडिया का next coach. And I think ये खबर जान के बहुत सुकून मिला है, राहत मिली है कि GAUTAM GAMBHIR is been hired as a Indian coach, head coach of Indian cricket team. और मैं तुम्हें एक चीज़ बता देता हूँ, अगर फ्री हैंड दे दिया गया ना GAUTAM GAMBHIR को, तो इंडिया अगले आने वाले हर टूर्नामेंट को जीतने वाली है। तुम लिख के ले लो, चाहे वो चैंपियंस ट्रॉफी हो, चाहे वो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप हो, या फिर आई क्या कहते हैं ipl बोल गया, world cup टी ट्वेंटी हो, world cup बड़े वाला हो, कुछ भी हो, इंडिया अगला हर कॉन्ट्रैक्ट, हर मैच, हर कॉन्टेस्ट जीतने वाली है। तुम लिख के ले लेना। एंड मेरे ख्याल से GAUTAM GAMBHIR is the best choice for Indian team, क्योंकि पीछे पीछे सुनने में आ रहा था कि GAUTAM GAMBHIR ने इंडियन कोचिंग कर, इंडियन टीम को कोच करने से मना कर दिया है या फिर कुछ शर्तें रख दी हैं। और मेरे हिसाब से जहाँ तक मैं GAUTAM GAMBHIR के बारे में जान पाया हूँ अभी तक, वो यही है कि उनकी यही शर्त रही होगी कि मुझे किसी भी प्रकार की कोई इंटरफेरेंस team india में एज अ कोच नहीं चाहिए, मैं खुद ये अपने हिसाब से लीड करना चाहूँगा कोचिंग डिपार्टमेंट को। एंड मेरे ख्याल से ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट क्रिएट करेगी। अगर GAUTAM GAMBHIR जैसे बंदे को फ्री हैंड दिया जाता है टीम को चलाने के लिए तो भाई मज़ा आ जाएगा। एंड इस चीज़ का बेनिफिट हम आने वाले टाइम में देखेंगे। तो हमारी तरफ से, CRICKET BY RG की तरफ से, रिएक्शन बाय RG की तरफ से, RG की तरफ से और हमारी पूरी टीम, हमारे हर एक सब्सक्राइबर की तरफ से GAUTAM GAMBHIR को बहुत बहुत शुभकामनाएं। सबसे बड़ी बात इंडिया को शुभकामनाएं कि GAUTAM GAMBHIR जैसा कोच मिला है, और उसके बाद इंडियन टीम को शुभकामनाएं कि अगले world cup के लिए तुम्हारे पास एक हथियार है, एक ब्रह्मास्त्र है। मेरे ख्याल से इससे बेटर नहीं हो सकता। जितना ग्रैब कर सके इंडियन प्लेयर्स इस बंदे से कर सकते हैं। And I think the finest option Indian team could have had as head coach, इससे बेटर नहीं हो सकता था इस टाइम में। आपके क्या विचार हैं कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। एंड दिल से बहुत खुशी हो रही है GAUTAM GAMBHIR को इंडियन कोच बनते हुए देखने में। आपको कैसा लग रहा है? कमेंट सेक्शन ओपन है और सब्सक्राइब ज़रूर कर लो, क्योंकि हर cricket अपडेट इंडियन टीम से रिलेटेड हो या cricket से रिलेटेड हो, मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। जय हिंद, मिलते हैं बहुत जल्दी।